सोने का अंडा मुझे काट कर तुम्हें नुकसान ही होगा क्योंकि मैं सोने का एक अंडा रोज देती हूँ मुझे जीवित रखो और रोज सोने के एक अंडे के मालिक बन जाओ इससे तुमारे निर्धनता भी दूर हो जाएगी हो सकता है तुम जूट बोल रही हो किसान ने कहा सुबह तक आज मालो अगर बाद जूट निकली तो मुझे मार डालना मुर्गी ने कहा किसान राजी हो गया सुबह हुई सच मुच उस मुर्गी ने सोने का अंडा दिया था किसान खुश हो गया अब तो यह है रोज का सिलसला बन गया कुछ ही दिनों में वह किसान माला माल हो गया एक दिन किसान के मन में लालच ने सर उठाया उसने सोचा कि कौन रोज रोज एक एक अंडाय कठा करता फिरे मुर्गी को मार कर एक ही बार में सारे अंडे निकाल लेता हूँ लालच में फसे इंसान की बुद्धी भी काम करना बंद कर देती है किसान के साथ भी यही हुआ धेर सारे सोने के अंडे एक ही बार में प्राप्त करने के लालच में उसने मुर्गी का पेट चीर डाला और वह मर गई लालस में प्रकर किसान रोज मिलने वाले सोने के एक अंडे से भी हाथ दो बैठा कथा सार धेरे कफल सदैव अच्छा ही होता है और अधीरता बने बनाए काम को भी विगार देती है यदि किसान धेरे रखता तो रोज सोने का एक अंडा पाता परंतो एक साथ धेर सारे सोने के अंडों के उसके लोब वे अधीरता ने उस मुर्गी को ही मार डाला जो रोज सोने का एक अंडा देती थी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अगर आपको हमारा प्रियास पसंद आया हो तो इस वीडियो को मित्रों के साथ जरूर शेयर कीजिए आओ सफर तै करें धरम से अध्यातम की और